Hello everyone, welcome back to my channel. आज मैं आपको एक ऐसी कंपनी के बारे में बताने वाला हूँ जिस पे मैंने लगातार कई वीडियो पोस्ट किए हैं और लोग इस शेयर से अब परेशान हो चुके हैं क्योंकि बहुत काफ़ी समय से एक ही एरिया पे कंसोलिडेट कर रहा है। लेकिन दोस्तों मैं आपको एक बात बताना चाहता हूँ, जिस दिन इसमें रैली चालू होगी ना और मार्केट आपको देख ही रहे हैं कि वैक्सीन के कितने क्लोज हो रहा है, ये शेयर आपको बहुत बड़ा रिटर्न कमा के देगा। दोस्तों अभी मौका है, इसे अपने लॉन्ग टर्म पोर्टफोलियो में ऐड कीजिए, आपको लगातार ये आगे भी बहुत बड़ा पैसा बना के दे सकता है। आपने देखा था IRCTC में क्या रैली चालू थी पीछे, तो आप इसे अपने पोर्टफोलियो में लॉन्ग टर्म के लिए जगह दे सकते हैं, बेहतरीन शेयर है। तो दोस्तों मैं बात कर रहा हूँ दिग्गज कंपनी IRCTC के बारे में। आपको पता है स्टॉक पूरी तरीके से रेलवे सेक्टर अभी न्यूज में है। गवर्नमेंट आपको पता है एक सौ एक सौ इक्यावन ट्रेनों को लॉन्च करने वाली है प्राइवेट, तीस हज़ार करोड़ का ये एक प्रोजेक्ट है, तो IRCTC को सबसे ज़्यादा फ़ायदा होगा दोस्तों। और जिस दिन वैक्सीन आ गई अगर इंडिया के अंदर, तो आप समझ लीजिए अनलॉक कितनी तरीके से खुलेगा, लॉकडाउन वगैरह, और ट्रेनें सब चालू हो जाएंगी। बहुत बड़ा पैसा आपको बना के दे सकता है दोस्तों। ऐड कीजिए अपने पोर्टफोलियो में, सही समय है ये, इससे नीचे जाएगा नहीं क्योंकि आप देख ही रहे हो तेरह चौदह सौ के रेंज में ये कंसोलिडेट हो रहा है। बेहतरीन तेज़ी इसमें बनने वाली है दोस्तों, मैं अभी आपसे आपको बता रहा हूँ। तो आप इसे धीरे धीरे करके एस I P mode पर अपने पोर्टफोलियो में ऐड कीजिए। वीडियो को पूरा देखिएगा, मैं इसका शॉर्ट टर्म और लॉन्ग टर्म आपको टारगेट बताऊंगा। स्टॉक बीएसई और एनएसई दोनों में ही लिस्टेड, जैसा आप जानते हैं। एक परसेंट की तेज़ी देखी गई है आज, मतलब इक्कीस जुलाई को करीब करीब तेरह रुपये पचहत्तर पैसे की तेज़ी। एडजस्टेड क्लोजिंग प्राइस तेरह सौ नब्बे रुपये, प्रीवियस क्लोज तेरह सौ छिहत्तर रुपये था, आज ये ओपन हुआ तेरह सौ इक्यासी के आसपास। दिन का हाई चौदह सौ बारह, वहीं दिन का लो जो था वो तेरह सौ छिहत्तर रुपये का है। लॉन्ग टर्म के लिए एक प्योर मल्टीबैगर शेयर है, आप इसे जगह दीजिए अपने पोर्टफोलियो में। यदि शेयर मार्केट से बहुत बड़ा आप पैसा बनाना चाहते हैं तो इस दिग्गज स्टॉक को अपने पोर्टफोलियो में ऐड करना शुरू कर दीजिए। आइए इसकी रिटर्न की प्रोफाइल चेक करते हैं, किस प्रकार से अपने निवेशकों को इसने रिटर्न अपने कमा के दिए बीते समय में। ये एक प्योर मल्टीबैगर शेयर है, जैसा मैं आपको हमेशा बोलता हूँ, और आप इसे जितनी जल्दी अपने पोर्टफोलियो में ऐड कर लेंगे आप उतना बड़ा रिटर्न कमा लेंगे। तो आज ये बीएसई में करीब एक दशमलव जीरो तीन परसेंट तेज रहा है। बीते एक वीक में S I R C T C ने जो अपने निवेशकों को रिटर्न कमा के दिए हैं वो दोस्तों करीब करीब हैं, नेट थोड़ा स्लो आ रहा दोस्तों, माफ़ कीजिएगा, करीब दो दशमलव जीरो एक परसेंट के इसने एक वीक में रिटर्न कमा के दिए। वहीं एक महीने में I R C T C two point two eight percent down देखा गया। दो हज़ार बीस में स्टॉक ने करीब अड़तालीस दशमलव आठ पाँच परसेंट के दोस्तों पॉजिटिव रिटर्न कमा के दिए हैं। और आपको पता है इससे ज़्यादा इसका डेटा अवेलेबल नहीं क्योंकि इसकी लिस्टिंग भी लास्ट ईयर ही हुई है। तो ये दिग्गज स्टॉक है, रेलवे सेक्टर को बिलोंग करता है और नई ट्रेनों को सबसे ज़्यादा चलाने का जो एक्सपीरियंस है वो IRCTC के पास ही है। तो आज एनएसई पे जो इसकी क्लोजिंग देखने को मिली दोस्तों तेरह सौ नब्बे रुपये के आसपास हुई है।
शानदार ट्रेडिंग वॉल्यूम रहा है इसका ग्यारह लाख पचपन हज़ार एक सौ उनचास शेयर का। स्टॉक की फेस वैल्यू दस रुपये की, बावन वीक लो छः सौ पच्चीस है, बावन वीक हाई दोस्तों उन्नीस सौ चौरानवे। वो दिन दूर नहीं दोस्तों, ये अपना बावन वीक हिट कर देगा दोबारा से। तो आप इसे अपने पोर्टफोलियो में जगह दे सकते हैं। यदि लॉन्ग टर्म के लिए पोर्टफोलियो बिल्डअप कर रहे हैं तो ऐसे दिग्गज स्टॉकों को आपके पोर्टफोलियो में होना ही चाहिए, तभी तो शेयर मार्केट से आपका बहुत बड़ा पैसा बनेगा दोस्तों। आइए इसका शेयर होल्डिंग पैटर्न समझते हैं। प्रमोटर के पास जो होल्डिंग है eighty seven point four zero percent, F I I इसमें पॉइंट सेवन सेवन परसेंट है, म्यूचुअल फंड के पास एक दशमलव दो नौ परसेंट की होल्डिंग है, इंश्योरेंस कंपनियां पॉइंट जीरो वन परसेंट, वहीं non institution investor ten point four eight percent की होल्डिंग IRCTC में रखती हैं। वहीं अदर DII के पास पॉइंट जीरो फाइव परसेंट की IRCTC के अंदर होल्डिंग है। बेहतरीन कंपनी है, डाइवर्सिफाई है, चार से पाँच बिजनेस को बिलोंग करती है। जैसा कि आप जानते हैं टूरिज्म का भी काम है, कैटरिंग का भी काम है इसका, और ऑनलाइन टिकट बुकिंग का भी काम है। तो ये एक प्योर मल्टीबैगर है दोस्तों। प्रमोटर के पास मेजोरिटी जो शेयर होल्डर है वो प्रमोटर ही हैं इसमें। प्लस मोटर होल्डिंग ना मतलब गिरवी रखे शेयर की कोई समस्या नहीं, पूरी तरीके से डेट फ्री कंपनी है। म्यूचुअल फंड की सत्रह स्कीमों ने एक दशमलव दो नौ परसेंट की इसके अंदर होल्डिंग ले रखी है। एफ I I की इकतीस स्कीमों ने पॉइंट सेवन सेवन परसेंट का इसमें होल्डिंग ले रखा है। प्रमोटर विथ हाईएस्ट होल्डिंग जो है आप देख सकते हैं दोस्तों, गवर्नमेंट ऑफ इंडिया मतलब द प्रेसिडेंट ऑफ इंडिया के पास, भारत सरकार के पास सत्तासी दशमलव चार परसेंट की होल्डिंग है। और हम आप जैसे जो निवेशक हैं रिटेल, वो eight point eight seven percent की होल्डिंग IRCTC के अंदर रखते हैं। तो दिग्गज स्टॉक हो सकता है दोस्तों, लॉन्ग टर्म के लिए जगह दीजिए पोर्टफोलियो में। मेरा IRCTC में टारगेट जो दोस्तों है शॉर्ट टर्म का, शॉर्ट टर्म से मेरा मतलब पाँच से छः महीने का दोस्तों, वो है अट्ठारह सौ रुपये का दोस्तों, आराम से मारेगा दोस्तों, कोई प्रॉब्लम नहीं। वहीं मेरा लॉन्ग टर्म का जो इसमें टारगेट एक से डेढ़ साल का है दोस्तों, वो करीब चौबीस सौ रुपये का है। तो दोस्तों जगह दीजिए लॉन्ग टर्म के लिए, प्योर मल्टीबैगर शेयर है, पचास से साठ परसेंट का रिटर्न आराम से आपको हर साल बना के ये स्टॉक दे सकता है दोस्तों। तो जगह दीजिए अपने पोर्टफोलियो में इस दिग्गज स्टॉक को।